मंगलवार को पुलवावा में सुरक्षा बलों के साथ मुर्भेड में मारा गया लशकर टैबा का कमांडर अबू दुजाना पाकिस्तानी था और पाकिस्तान की ओर से ही उसे कश्मीर में जिहाद के नाम पर भेजा गया था मुर्भेर में माने जाने से ठीक पहले डुजाना से सेना की बाचीत का टेप सामने आया है जिसमें उसने पाकिस्तान की पोल खोली है डुजाना ने इस बाचीत में साफ कहा है कि वो जानता है कि पाकिस्तान एक गेम खेल रहा है और कश्मीर में जो चल रहा है वो जिहाद नहीं है तो इस सब पता है कि यहाद नहीं है तुम लोग निकले जिहाद के लिए पर यह जिहाद नहीं है ना यार चलो यार चाह करेंगे इस टेप में आर्मी ओफिसर को दुजाना से ये भी कहते हुए सुना जा सकता है कि उसे पाकिस्तानी एजन्सियां इस्टिमाल कर रही है और वो मासूम कश्मीरियों के लिए परिशानी का सबब बन गया है लेकिन वो कुछ खास नहीं कहता है दस लाक का इनामी आतंकी दुजाना मंगलवार को पुलवामा सिथ हकरी पूरा में सुरक्षा बलों के हाथों मारा गया पिछले साल जुलाई में हिजबुल आतंकी पुरहानवानी के मारे जाने के बाद दुजाना धक्शन कश्मीर में काफी जखरीय था पाकिस्तान के कबजे वाले गिल्गित बलाटिस्तान का रहने वाला दुजाना ने मात्र 17 साल की उम्र में कश्मीर में आतंकी अबु कासिम के साथ काम करना शुरू किया था कासिम उस समय घाटी में लशकर का चीफ था कासिम के 2015 में मारेज जाने के बाद कश्मीर में लशकर की सिम्मेदारी दुजाना को मिली थी दुजाना 2015 में उधंपुर में बियसस के काफिले पर हुए हमले का अरोपी था इसके अलावा भी दुजाना पंपोर में हुए हम दे ततक कई अन्य आतंकी वारतातों में सीधे शामिल था इसके अलावा बटगाम और पुलवामा में बैंक लूपने में भी अप्रत्यक्ष लूप से वो शामिल रहा था दुजाना का माराजाना सुरक्षाबलों की बड़ी काम्याबी है तो दुजाना का खुलासा पाकिस्तान को बेनगाब करने के लिए काफी है